तो GOT के पिछले एपिसोड में जैसा कि हम लोगों ने देखा था कि सर डेवोस एट और उसके कुछ साथी जॉन की बॉडी को लेके कासल ब्लैक के रूम में आ जाते हैं और एट वहां से बाहर जाता है हेल्प लेने के लिए। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि ब्रैन थ्री आइड रेवन के साथ पास में गया है और वो वहां अपनी फैमिली को देख रहा है। वो वहां अपने पापा नेड स्टार्क और चाचा बेंजन स्टार्क को तलवारबाजी करते हुए देखता है और साथ में ही वो अपनी बुआ लियाना स्टार्क को भी घोड़ा चलाते हुए देखता है। यहाँ उसने पहली बार अपनी बुआ को देखा है, क्योंकि इससे पहले उसने महज अपने पापा से अपनी बुआ के बारे में सुन रखा था। ब्रैन यहाँ पे होडोर को भी देखता है, जो कि उस टाइम बच्चा था। उसको यहाँ पता चलता है कि होडोर भी कभी नॉर्मल लोगों की तरह बात कर सकता था। और मैं तुम लोगों को याद दिला दूं कि होडोर एक्चुअली सिर्फ होडोर होडोर ही बोलता है, बोले तो ग्रूट जैसे I am Groot. Bran को भी यहाँ मजा आने लगता है। तभी थ्री आइड रेवन ब्रेन को प्रेजेंट में वापस लेकर आ जाता है। अब ब्रेन ये सब गुफा के बाहर आकर मीरा को बड़े ही मजे के साथ बताता है। इसी के साथ साथ वो उसे ये भी बताता है कि अभी एक बहुत ही बड़ी वाली जंग होने वाली है। मीरा का यहाँ पे मूड ठीक नहीं था, क्योंकि अभी अभी कुछ टाइम पहले उसने अपने भाई को खोया है। इसी के साथ साथ वो ब्रेन से बोलती है कि हम यहाँ बहुत टाइम से हैं और यहाँ रहकर हम लोग किसी भी जंग में हिस्सा नहीं ले पाएंगे। तब यहाँ चिल्ड्रन ऑफ द फॉरेस्ट की एक बच्ची वहीं बैठी रहती है और वो मीरा से आकर कहती है कि तुमको उसका साथ देना चाहिए और वैसे भी तुम लोग यहाँ हमेशा के लिए नहीं रहने वाले, बहुत ही जल्द ब्रेन की ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी और तुम लोग यहाँ से जा पाओगे। अब किंग्स लैंडिंग में सरसी की नेकेड वॉक के बाद वहाँ के लोग उसकी बिल्कुल भी इज्जत नहीं कर रहे हैं और उसके बारे में तरह तरह की बातें अलग बोल रहे हैं। एक शराबी बीच मार्केट में सरसी के खिलाफ अनाप शनाप कुछ भी बोले जा रहा था। अब ये सब बकलोली करने के बाद जब ये बंदा एक कोने में हल्का होने जाता है तब एकदम से उसके पास माउंटेन आता है और एकदम से उसको पकड़कर उसका सर फोड़ देता है और यहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद सरसी अपनी बेटी की फ्यूनरल के लिए जा रही होती है, तभी उसको किंग टॉमन के सोल्जर्स रोक लेते हैं। ये लोग उससे कहते हैं कि किंग के ऑर्डर्स हैं कि आप अपने रूम से कहीं भी बाहर नहीं जा सकती। सरसी के साथ यहाँ माउंटेन भी रहता है और माउंटेन को देख के सभी सोल्जर्स की फट जाती है, मगर सरसी यहाँ कोई भी सीन क्रिएट नहीं करना चाहती थी, तो वो वापस चुपचाप अपने रूम में चली जाती है। वहीं ग्रेट सेप्ट ऑफ बेलर में जेमी और टॉमन मार्सेला की बॉडी के पास खड़े रहते हैं और दोनों के बीच में बातें होती हैं। टॉमन जेमी को बताता है कि उसको अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि उसकी लुगाई को किसी और ने अपने पास रख रखा है और उसकी मम्मी को सनी लियोनी बनाकर पूरी सिटी में नंगा घुमाया गया। जेमी यहाँ अपने बेटे टॉमन को समझाता है। टॉमन ने एक्चुअली सरसी को यहाँ इसलिए नहीं आने दिया क्योंकि उसकी फट रही थी कि अगर मम्मी दोबारा यहाँ पे आ गई तो कहीं ये लोग दोबारा मम्मी को ना धर लें। तो जेमी टॉमन को अपनी मम्मी से सॉरी कहने को बोलता है। टॉमन के जाने के बाद यहाँ हाई स्पैरो वहाँ आता है। तभी जेमी उससे थोड़ा सा तेज हो जाता है लेकिन तभी यहाँ हाई स्पैरो के आदमी आ जाते हैं और जेमी की फाड़ देते हैं। हाई स्पैरो तब जेमी से तेज होने लगता है और उससे कहता है कि अगर हम आम आदमी एक साथ खड़े हो जाएं तो राज सिंहासन को तक हिला सकते हैं। जेमी बेचारे का मुंह कुत्ते की तरह बन जाता है और हाई स्पैरो वहां से चला जाता है।
गजब बेइज्जती है।
वहीं टॉमन जेमी की बात मानकर अपनी मम्मी सरसी के पास जाता है और उनसे सॉरी बोलता है। वो सरसी से पूछता है कि आप इतनी स्ट्रांग कैसे हो, मुझे भी आपकी तरह स्ट्रांग बनना है ताकि मैं जिन लोगों से प्यार करता हूँ मैं उन लोगों को बचा सकूं। सरसी अपने बेटे को गले लगा लेती है लेकिन स्ट्रांग बनने की स्कीम नहीं बताती। मीरीन में डेनेरिस गायब है और इस वक्त वहाँ पे टिरियन, ग्रे वॉर्म और मिसांडे हैं जिनको कोई भी आइडिया नहीं है कि डेनेरिस कहाँ है। टिरियन यहाँ पे भर भर के वाइन पीता है और बकचोदी अलग करता है कि यार अगर किसी ने मेरा औजार काट दिया होता तो मैं तो भर भर के वाइन पीता। यहाँ वो ग्रे वॉर्म और वेरिस की टांग खींच रहा है। लास्ट एपिसोड में इन लोगों की पूरी शिप्स तबाह हो गई थी। अब यहाँ टिरियन अपना दिमाग चलाता है और कहता है कि डेनेरिस की असली पावर उसके ड्रैगन्स है और उसके ड्रैगन्स का इस तरह डंजन में बंद रहना बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है। यहाँ वो आगे कहता है कि इतिहास गवाह है, ड्रैगन्स को जब भी बांध कर रखा गया है तो वो कभी भी ठीक से बड़े नहीं हो पाए हैं। वो यहाँ मिसांडे से पूछता है कि तुम्हारे ड्रैगन्स के साथ रिलेशनशिप कैसे हैं, तो यहाँ मिसांडे बोलती है नाइस। तो इसी बात को कंक्लूड करते हुए टीरियन कहता है कि ड्रैगन्स बहुत ही हाई आईक्यू वाले जीव रहते हैं, वो समझते हैं कि उनके दोस्त कौन है और उनके दुश्मन कौन। तो नेचुरली मैं उनकी मम्मी का दोस्त हूँ, तो अगर मैं उनके पास जाऊंगा तो वो लोग मेरे को समझ जाएंगे। वेल, पता नहीं टिरियन ने ऐसा लॉजिक कहाँ से लगाया, बट ठीक है चलो टिरियन बोल रहा है तो होगा। अब टिरियन यहाँ खुद उन ड्रैगन्स के पास जाता है और उसके साथ वेरिस भी रहता है, लेकिन कुछ कदम चलते ही वेरिस उसका साथ छोड़ देता है और टिरियन खुद ही आगे बढ़ता रहता है। टिरियन फाइनली ड्रैगन के पास पहुंच जाता है और उनसे बात करते करते अकेले ही उनके पास जाता है और उनकी चेन्स को धीरे से खोल देता है। वापस आकर टिरियन वेरिस से कहता है कि अगर फिर कभी मैंने ऐसा फालतू का प्लान बनाया तो प्लीज़ मुझे बहुत ज़ोर से घूसा मार देना। ब्रावोस में आर्या रोड पे बैठ के भीख मांग रही है, तभी वेव वापस आती है और आर्या उसकी आवाज़ सुनकर तुरंत अपना डंडा उठा लेती है और उससे फाइट करने लगती है। आर्या को कुछ भी नहीं दिख रहा था तो वो वेव से बहुत पिटती है। तभी वहां पे एकदम से ही जेरेन अखार आ जाता है और जेरेन आर्या से कहता है कि मैं तुमको तुम्हारी आंखें वापस कर दूंगा और खाना भी दूंगा, बस तुम मुझे ये बता दो कि तुम कौन हो। तब यहाँ आर्या उसे जवाब देती है that I am no one. Jaren यहाँ उसका टेस्ट ले रहा था और यहाँ देखकर कि आर्या उसके टेस्ट में पास हो चुकी है, वो उसको अपने साथ चलने को बोलता है। अब विंटरफेल में रूस बोल्टन रैमसे पे गुस्सा है और वहाँ पे कार्स्टार्क भी है।
वो उनको बताता है कि थियोन और सांसा के पीछे जो आदमी गए थे उनको किसी ने मार दिया है। रूस बोल्टन रैमसे से कहता है कि ज़रूर कोई ना कोई सांसा की मदद कर रहा है। तब रैमसे अपने पापा से कहता है कि इन सब का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि द वॉल पे सांसा का बड़ा भाई जॉन स्नो है, तो ये दोनों उसके पास ही भाग गए होंगे। तो वो अपने पापा से वॉल पे अटैक करने के लिए कहता है, लेकिन ये सुन के रूस बोल्टन रैमसे को चमका देता है। वो कहता है कि पागलों जैसी बातें मत करो, अगर हमने वॉल पे अटैक कर दिया और लॉर्ड कमांडर को मार दिया तो सारा का सारा नॉर्थ हमारे अगेंस्ट हो जाएगा। तब रैमसे उनसे कहता है कि हमको बाकी हाउसेस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास नॉर्थ के बड़े-बड़े हाउसेस का सपोर्ट है जो कि बाकी नॉर्थ की फोर्सेस के बराबर हैं। अब इन लोगों की बातें चल ही रही थी कि तभी मेस्टर वहां आते हैं और इन सबको गुड न्यूज़ देते हैं कि लेडी बोल्टन ने एक लड़के को जन्म दिया है। अब ये सब सुन के रैमसे की जल जाती है। वो अपने पापा को कांग्रेट्स करते हुए उन्हें गले लगाता है। तब रूस बोल्टन अपने बेटे रैमसे से कहता है कि चिंता मत करो, मेरे फर्स्ट बॉर्न तो हमेशा तुम ही रहोगे। रैमसे अपने पापा से बोलता है कि हाँ मैं जानता हूँ, और इतना बोलते ही वो अपने पापा को चाकू मार देता है। अब यहाँ मेस्टर भी खड़ा खड़ा सब कुछ देख रहा था। तब रैमसे मेस्टर से कहता है कि जाओ और हमारे सारे लॉर्ड्स को ये संदेशा भेज दो कि हमारे दुश्मनों ने पापा को जहर दे के मार दिया है। रैमसे वहां से सीधा अपनी स्टेप मॉम के पास जाता है और उनको और अपने भाई को अपने कुत्तों के पास ले जाता है और उसकी स्टेप मॉम धीरे से यह समझ जाती है कि अब वो नहीं बचने वाली। इसी के साथ साथ रैमसे अपने सारे कुत्तों को इन दोनों पर छोड़ देता है और ये सारे के सारे कुत्ते इन दोनों को नोच नोच कर खा जाते हैं। वहीं नॉर्थ में ही ब्रियन सांसा को बताती है कि उसकी बहन आर्या अभी जिंदा है, क्योंकि ब्रियन आर्या से एक टाइम पर मिल भी चुकी थी। अब ये सुन के सांसा थोड़ा खुश हो जाती है। वहीं थियोन सांसा के पास आता है और उससे कहता है कि ब्रियन तुमको वॉल पे जॉन के पास ले जाएगी। तब सांसा उससे कहती है कि तुम भी हमारे साथ चलो। थियोन सांसा को मना कर देता है। वो कहता है कि अगर मैं वहां गया तो जॉन मुझे मार देगा, क्योंकि किसी टाइम पे थियोन ने बाकी सब लोगों को भगाकर विंटरफेल के किले पे अपना कब्जा जमा लिया था। वो सांसा को बताता है कि वो अब घर जाना चाहता है। वहीं आयरन आइलैंड्स पे बेलन ग्रेजॉय अपनी बेटी यारा से फिर से नॉर्थ पे हमले की बात करता है। तब यारा उसको समझाती है कि हम लोग समंदर के राजा हैं, हम लोगों को जमीन पे रह के रूल नहीं करना चाहिए। बेलन उसकी बात नहीं मानता और जब वो एक किले से दूसरे किले तक जा रहा होता है तब उसको पुल पे एक आदमी दिखता है और ये आदमी और कोई नहीं बल्कि उसका छोटा भाई योरन ग्रेजॉय है। योरन बेलन को यहाँ पुल से नीचे गिरा देता है। अब वहीं वॉल पे जो टाइम सर एलिसन ने सर डेवोस को दिया रखा था वो अब खत्म हो चुका है। एलिसन रूम का गेट तोड़कर सबको पकड़ने की तैयारी करता है, लेकिन तभी वहां एड बाकी वाइल्डलिंग्स के साथ गेट तोड़कर अंदर आ जाता है।
वाइल्डलिंग्स और जायंट को देख के कासल ब्लैक के सभी सोल्जर्स अपने हथियार डाल देते हैं और उन सभी लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है जो भी जॉन के मर्डर में शामिल थे। एड के साथ टॉर्मन भी रहता है और जब वो जॉन की बॉडी को देखता है तब उसको भी बहुत बुरा लगता है। अब ये लोग जॉन की बॉडी को जलाने के लिए लकड़ियां लाने का प्रबंध करते हैं। रात को सर डेवोस पुजारन के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि क्या तुम जॉन को वापस जिंदा नहीं कर सकती। ये सुन के पुजारन उनसे कहती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, पर मैं एक ऐसे आदमी को ज़रूर जानती थी जो कि मरे हुए लोगों को जिंदा कर सकता था, पर I am sorry, मैं ये सब कारनामे नहीं कर सकती, ना ही मैंने कभी ये चीज़ ट्राई की है। यहाँ वो एक्चुअली उस बंदे की बात कर रही थी जिस बंदे ने बहुत टाइम पहले आर्या के लिए हाउंड से लड़ाई की थी। अब ये सुन के सर डेवोस उससे कहते हैं कि अगर तुमने कभी ये चीज़ ट्राई नहीं की है तो ठीक है। बहुत ज़्यादा मनाने के बाद पुजारन फाइनली थोड़ा सा कन्विंस हो जाती है। वो यहाँ जॉन की बॉडी के पास आती है और उसके पास आकर अपना जादू टोना स्टार्ट करती है। वो बहुत सारे मंत्र वगैरह बोलती है और उनका तब कुछ भी खास असर नहीं दिखता, लेकिन थोड़ी देर बाद रात में जॉन स्नो की सांसें एकदम से चलने लगती हैं और वो उठ के बैठ जाता है।